You know ये बड़ा मुश्किल सवाल है। कभी कभी मैं भी ये सोचती हूँ, मुझे मुश्किल होता है, परंतु देखिए हर एक, ये एक ऐसा सवाल है जैसे मान लीजिए आप कहते हैं ये गुलाब है, ये चंपा है, ये चमेली है, ये मोगरा है, आप इसमें से सबकी अपनी अपनी खुशबू है, सबके अपने अपने बहुत उनकी अपनी खूबसूरती उन चीज़ों में है। अब जैसे अगर मुझे एक भजन गाने में जो जो आनंद मिलता है, वो वो आनंद उसी भजन ही गाने में है। वो टप्पा गाने का एक अलग आनंद है, उसका एक अलग विगर है, उसकी एक अलग प्रस्तुति है। टप्पा गायकी का एक अपना अपना मज़ा है, ऑडियंस का वो उसमें दाद देना, हर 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 मुखड़े पे दाद देना, और वो हर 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 आवर्तन में वो जब वो आता है, it's it's a challenge to sing that you know. तो मुझे लगता है कि हर की एक अपनी खुशबू है, और एज एन आर्टिस्ट मुझे बड़ा मुश्किल लगता है because ये सभी शैलियाँ मुझे बहुत प्रिय हैं। मुझे ख़याल गायकी बेहद पसंद है। आ, उसमें ख़याल गायकी में जो ग्वालियर के जो अलग अलग ख़याल हैं अलग अलग तालों में, उन सब के उन सब के मैं आपको ये कहूँ कि एक राग में भी हम जब एक यमन मान लीजिए मैंने बीसवीं बार कहीं और परफॉर्म किया है तो उसमें बीसवीं कॉम्पोजिशन भी आई है, तो उसका अपना मज़ा होता है क्योंकि वो मुखड़ा अलग है, उसकी उसका रंग ढंग अलग है, और जाहिर सी बात है उसकी उसके अनुसार जो गायकी होगी वो भी उसका अपना मज़ा आता है। उसी प्रकार से भजन हो गया, उसी प्रकार से टप्पा हो गया, उसी प्रकार से अष्टपदी आजकल मुझे गाने में बहुत आनंद मिलता है। अष्टपदी जो संस्कृत में है, उसमें हम विलंबित भी गाते हैं और उसमें हम द्रुत भी गाते हैं। तराना मुझे बहुत अच्छा लगता है और गज़लें मुझे बहुत पसंद हैं, फिल्मी गाने भी मुझे बहुत पसंद हैं, ठुमरी बहुत पसंद है और बंदिश की ठुमरी का अलग मज़ा है, और मुझे पॉप गाने भी पसंद हैं।